दोस्तों आज हम डिसकस करने वाले हैं 20-22 चालिस का होम डिजाइन आप देख चकते हो अब चालिस करेंगे अगर हम चुड़ाई की बात करें 20-40 चालिस बैसे पहले आपसे गुजारिश करूंगा अगर आप और भी ऐसे इंट्रेस्टेड और बेटरीन model चाहते हैं घर के नक्से चाहते हैं नी होम डेजाइनिंग से तो आप new tech नाम चैनल को subscribe जरूर कर लें इसका link description में दे रखा है दोस्तों मैंने और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको mobile phone पर ऐसा subscribe बटन आ रहा होगा जैसे स्क्रॉल करेंगे तो उस पर आप क्लिक करते हैं यापर मैं लगातार latest updated home designing की वीडियो लगातार डालता रहता हूँ जैसा कि आप देख सकते हो बीस भाई 35 का बारा भाई 30 का दस भाई 30 का बीस भाई 35 और पंदा भाई 30 इस ग्यारा बाई 22 मुनों बहुत सारे डेजाइन यहाँ पर पढ़े हैं जो आपको suitable हो जो भी आपके पास जगह हो जिस तरीक है उस हिसाब से आप अपना घर का डेजाइन देख सकते हो और भी मैं लगाता रहा है वीडियो डालता रहूंगा तो प्लीज इस लो सब्सक्राइब जरूड कर लें तो चलो डिसकस कर लेते हैं पूरा आज डेजाइन आप देख चेकते हो यह पूरा बेतरी सा मॉडल आप देख पा रहे होंगे 20 बाई 40 में मैं आपको इसको पहले ट्रांस्पारेंश करके दिखा देता हूँ अभी बिलकुल ट्रांस्पारेंश ही और बेतरी देखने वाला आप देख चकते हो ट्रांस्पारेंश करके देखो कितना बेतरी यह आपका फ्रेंट जहाँ पर गाड़ी खड़ी है आप यह देख चकते ह तो पीछे आज पास आपके घर ही बने होंगे ज्यादा तर खुले में नहीं होगा तो इस बज़े से मैंने आज पास खुल भी नहीं बनाया तो आपका घर का डेजाइन आप देख सकते हो तो चलो हम दो डिसकस कर लेते हैं पूरा डेजाइन तो चलो मैं इसकी ट्रांसपेरेंसी रिमूब कर देते हैं जिसमें आपको ओरिजिनल देखे कि आपका कैसे ये दिखने वाला है तो चलो मैं इसकी ट्रांसपेरेंसी रिमूब कर लेता हूँ ये देखिए अब आपको ऐसा दिखने वाला तो ये टोटल 15 है दिवाल को अगर हटा दें तो 14 इस पेस आपका बच जाता है लंबाई में और चोड़ाई की बात करें तो अपर अगर दिवाल को अठा दें तो 19 फिट आपका ये पूरा चोड़ा बचेगा और ये अप्रोक्स आपका 14 फिट तीक है अब 14 मैंने 11 फिट का ये निकाल रखता है जहां पर गाड़ी खड़ी है ये 11 है और ये 14 मतलब की 11 बाई 14 का ये पूरा पूर्शन निकला हुआ है अब यहां पर जो आपका बसता है तो 14 तो लंबाई सेम रहेगी लेकिन 19 में 11 घटा दो तो 8 ये 9 आप्रोक्स आपर बच जात तो यहां पर आप एक रूम भी डेजाइन कर सकते हैं सिंपल सा ठीक है सिंपल सा प्रोसीजर है बेदरी सा आप रूम डेजाइन कर सकते हो अब इसका अगर हम अंदर चलते हैं तो आप देख चकते हो इस वाले पूर्शन की बात करें तो हमारे पास 15 फिट तो आगे निकल प्लॉट ठीक है अब बसता है हमारे पार टोटल 45 फिट अगर इसमें दिवाले निकाल दे तो टोटल अमाल लो यहां पर आपका यह बचने वाला है 24 फिट ठीक है तो बारा का यह हो जाएगा और बारा का यह पूर्शन पूरा है बारा की अब बारा मैंने साथ दो रूम मन करें आपको बेच रहेगा ठीक है यदि आप करें यहाँ से बनवागे अपना सकते यह बेड रूम यहां बेजरी अचाफारीं से निकाल रखा, यह 14 फिट में आप रॉक्स चार फिट निकाल लखा, यह 10 का बचे का ग्राउंड आपका, ग्राउंड बचे का 10 भाई 9 का, ठीक है, और यह मैंने आप लेटरिंग और बादरूम कमाइंड कर दिया, यह बेतरीं से आपका देख चक्तर सका डेजाएं, आज का ग तब बात कर लेता हूँ मैं दोस्तों, फर्ष्ट फ्लोर की, तो फर्ष्ट फ्लोर पर मैंने देखी, आपके तरह बेतरीं से डेजाएं, बालकनी, खुला खुला सब कुछ दिया है, मैंने, यहाँ पर अगर हम बात करें, तो यह जहाँ पर गाड़ी खड़ी थी, यह पूर आपका बेतरीं से यहाँ पर खुब बड़ा से एक हॉल निकल आएगा, जहाँ पर आप बेतरीं सारी चीज़ें कर सकते हैं, लोगों को बैठाल सकते हैं, पर रिष्टे दा फ्रेंट्स को यहाँ पर बड़ा साल, और दो बेटरूम आपके पीछे हो गए, और यह एक बेतर बारे सारे सो तो आपका पानी ना जाएए च्छत बना दिया है, और पूरा ग्राउंड आप देख सकते हो, यहाँ पर आप जो भी करना चाहों कर बड़ा सा ग्राउंड आपका निकलाता है, तो यह पूरा डिजाइन था जो मैंने आपको डिसकेस्ट कर दिया, मैं एक बार आपको ट्रांसपैरेंश करके चारो तरब से दिखा देता हूँ, पहले देख लो दोस्तों, यह में गेट हो गया, और इसमें पेंट अपने मर्ज मर्जी कर चाहें जो भी करा सकते हो, देख सकते हो, चारो तरब मैं आपको दिखा देता हूँ, राउंड करके, तो यह आप का बेतरीं से डिजाइन बालकनी और सब कुछ निकाल आता है बहुत ही बेतरीं डिजाइन आप देख सकते हो अगर टांस्पेरेंश करके मैं एक बार फिर से आपको दिखाऊं तो टांस्पेरेंशी में थोड़ा और खुशूरत लगता है यह देखे आप क्योंकि यहापर यह देख सकते हो पूरा सीड़ी जो भी लगी है बैड्रूम गाड़ी सब कुछ आप देख सकते हो तो यह डिजाइन आपको कैसा लगा बीस बाई चालिस का मुझे कमेंट करें दोस्तों और बताएं अगर आप दूसरा डिजाइन कोई चाह रहे हैं तो हम मुझे कमेंट कर आपके फेस्बुक पेज को फॉलो नहीं किया तो प्लीस फॉलो जरूर करने इसका लिंक डिस्किप्शन में जैसे आप फिर क्लिक करेंगे यहाँ पर आजाएंगे और एक फॉलो बटर मिल जाएगा आपको क्लिक कर लेना है और अगर आपने अभी तक चैनल को कर लें ऐसे लेटेस्ट अपडेटेड न्यू थी